दोस्तों अक्षय कुमार ने अपने वकील के माध्यम से एक यूट्यूबर को नोटिस भेजा है मानहानि का, जिसमें 500 करोड़ रुपए क्लेम किए गए हैं दोस्तों। तो दोस्तों मानहानि क्या चीज़ होती है ये समझना होगा पहले हमें। मानहानि कब होगी? दोस्तों कोई भी व्यक्ति किसी व्यक्ति को बोले गए शब्दों के द्वारा या तो या कोई ऐसे शब्द बोलता है या कोई ऐसे शब्द लिखता है या कोई ऐसे संकेत करता है या कोई ऐसा दृश्य उसका प्रकाशित करता है, पब्लिश करता है, जिससे उस व्यक्ति के ऊपर कोई लांछन लगता हो, यानी उस व्यक्ति ने अक्षय कुमार के ऊपर कोई लांछन लगाया कि फला काम अक्षय कुमार कर रहा है। जैसे कि खबर यह है कि अक्षय कुमार पे यह आरोप लगाया गया है या ऐसी बात उसने प्रकाशित की है कि अक्षय कुमार रिया चक्रवर्ती को बैकडोर से कनाडा भेज दिया, मतलब अक्षय कुमार का हाथ है उसको कनाडा भगाने में। ये इस तरीके का आरोप उस व्यक्ति ने प्रकाशित किया। अक्षय का कहना है कि ऐसा मैंने कुछ किया नहीं था, तो ये मेरे पे एक आरोप है जिससे मेरी प्रसिद्धि को हानि पहुंची है, ख्याति को नुकसान पहुंचा है। अब दोस्तों आईपीसी 499 की डेफिनेशन में ये सब मैंने पॉइंट्स आपको बताए, बोले गए शब्द से या तो या कोई शब्द लिखे गए या कोई संकेतों के माध्यम से या कोई दृश्य दिखा करके किसी व्यक्ति पर लांछन लगाना, लेकिन उसके साथ उस व्यक्ति की नॉलेज होना चाहिए कि वो जो कार्य कर रहा है उससे अक्षय कुमार यानी जो भी व्यक्ति जिसकी भी आप प्रसिद्धि को कम करना चाहते हैं तो उसकी नॉलेज होना चाहिए कि भाई ऐसा करने से अक्षय कुमार की प्रसिद्धि कम हो जाएगी, और उसका इंटेंशन भी यही होना चाहिए कि अक्षय कुमार की प्रसिद्धि को नुकसान पहुंचे, तब माना जाएगा कि उसने किसी व्यक्ति की मानहानि की। और दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर कोई व्यक्ति गुड फेथ के अंदर और या फिर कोई सच्चाई को प्रकाशित करता है तो फिर वो अगर किसी व्यक्ति की ख्याति को भी नुकसान पहुंचाती हो तो मानहानि की डेफिनेशन में नहीं आएगा, मानहानि नहीं माना जाएगा। यानी एक व्यक्ति चोरी करता है और कोई व्यक्ति उसको कहता है कि वह फला व्यक्ति चोर है, तो ये एक सत्य है, इसलिए ये मानहानि की कोटि में नहीं आएगा। तो दोस्तों अक्षय कुमार को यहाँ पे ये साबित करना है, उसके वकील को ये साबित करना है कि फला व्यक्ति ने इंटेंशनली पहली चीज़, और ये जानते हुए कि अक्षय कुमार की प्रसिद्धि को नुकसान पहुंचेगा, ये दोनों चीज़ें बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, बिना संदेह के कोर्ट में साबित करनी है। और अगर वो व्यक्ति जो राशिद खान का नाम आ रहा है उस व्यक्ति का, अगर उसको बचना है तो उसको ये साबित करना है कि साहब मैंने गुड फेथ के अंदर और मैंने इस रिसोर्स के माध्यम से ये न्यूज़ प्राप्त की थी, इसलिए पब्लिश की थी, मेरा कोई इंटेंशन नहीं था अक्षय कुमार को मानहानि करने का, या मेरी कोई ऐसी जानकारी में नहीं थी बात कि इसे मेरा ऐसी न्यूज़ प्रकाशित करने से अक्षय कुमार की मानहानि हो जाएगी।
मैंने तो गुड फेथ में और एक पब्लिक बेनिफिट में कोई चीज़ शेयर की थी। तो भाई वो सोर्स बताओ और वो गुड फेथ साबित करो आप। तो ये है मानहानि की धारा चार सौ निन्यानवे आईपीसी और 500 आईपीसी के अंदर बताया गया है मानहानि के ऊपर पनिशमेंट, कि जो कोई भी किसी व्यक्ति की मानहानि करेगा उस व्यक्ति को दो वर्ष की सजा हो सकती है, या तो या केवल जुर्माना हो सकता है, या सजा या जुर्माना कोर्ट जो भी डिसाइड कर दे वो कोर्ट दे सकती है। तो उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करके दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। और दोस्तों अगर आप बुक्स परचेस करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से बुक्स परचेस कर सकते हैं, आईपीसी, Cr.P.C या कोई भी। Thanks for watching guys, thank you so much.